और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी सात upcoming bikes के बारे में जो आपको इस साल 2021 में इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाली हैं। तो आइए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन पर आती है हस्कवर्ना स्वार्ड पिलियन 125। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि इंडिया में अभी 125 सीसी का काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ चल रहा है। या तो लोग ड्यूक 125, एन एस 125 या फिर लोग आर सी 125 की तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ पर हस्कवर्ना ने भी सोचा है कि वो अपने 125 सीसी सेगमेंट में स्वार्ड पिलियन को इंडियन मार्केट में उतारेंगे और कुछ रूमर्स भी निकल कर आ रहे हैं कि ये बाइक आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाली है। हालांकि विट पिलियन 125 कोई भी इंफॉर्मेशन निकल कर नहीं आ रही है, लेकिन पूरी उम्मीद की जा रही है कि आपको विट पिलियन और स्वार्ड पिलियन का 400 सीसी वाला वेरिएंट भी इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाला है। लेकिन अभी हम बात करने वाले हैं स्वार्ड पिलियन 125 के बारे में। दोस्तों, अगर इसके लुक्स की बात करें तो लुक्स में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाला है। जैसा कि आपको 250 सीसी में देखने को मिलता है स्वार्ड पिलियन का लुक, वही लुक में आपको 125 अवेलेबल होगी और इसमें आपको स्पोक व्हील्स ही अवेलेबल होने वाले हैं। दोस्तों, बात करें इस बाइक के डायमेंशंस की तो इसमें आपको 835 mm की सीट हाइट मिलेगी, 145 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। अगर चैसी की बात करें तो इसमें आपको स्प्लिट ट्रेलिस फ्रेम चैसी देखने को मिलने वाली है और सामने आपको triple rate spring inverted USD fork suspension मिलेंगे और पीछे आपको double rate monoshock 10 step adjustable suspension देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, बात करें इसके इंजन की तो इंजन में आपको ट्यूनिंग देखने को मिलने वाली है। इसका इंजन ड्यूक 125 से थोड़ा पावरफुल होने वाला है। इसमें आपको 125 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled engine देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 16 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलने वाला है। अगर बात करें इसकी ब्रेकिंग की तो सामने आपको 300 mm की डिस्क प्लेट देखने को मिलने वाले हैं और पीछे आपको 230 mm का डिस्क प्लेट देखने को मिलेगा और इस बाइक में आपको standard single channel ABS available होने वाला है। दोस्तों, बात करें इस बाइक के एक्सपेक्टेड प्राइस की तो इसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस रहेगा वो है वन लाख थर्टी थाउजेंड और इसका जो लॉन्च डेट है वो तकरीबन माना जा रहा है कि आपको अगस्त के महीने तक ये बाइक इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। नंबर टू पर आती है यामाहा एफ जेड एक्स 150। दोस्तों, ये जो यामाहा एक्स एस आर 155 है जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था, ये उसी के लुक्स पर बेस्ड है। बस इसका जो नाम है उसको चेंज कर दिया गया है। इसका जो नाम है वो रहेगा एफ जेड एक्स 150, लेकिन इसका जो पूरा लुक्स है, जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो एक्स एस आर 155 से पूरा इंस्पायर्ड है। दोस्तों, बात करें इसके लुक्स की तो लुक्स में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाला। जो आपको लुक एक्स एस आर में मिलता है वही लुक आपको ये एफ जेड एक्स में देखने को मिलेगा। सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलेगी, उसमें आपको एलईडी डीआरएल मिलेंगे, पीछे आपको एलईडी टेललाइट मिलेगी और इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलने वाला है। हालांकि इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको चेंज देखने को मिलेगा, ना ही इसमें आपको आर वन फाइव वी थ्री वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा और ना ही इसमें आपको ओरिजिनल एक्स एस आर वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा। इसमें आपको कुछ नया ही इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, इसकी बात करें डायमेंशंस की तो इसमें आपको 790 mm की सीट हाइट मिलेगी, 165 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। अगर बात करें ब्रेकिंग की तो इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस अवेलेबल होगा और इसमें आपको डुअल डिस्क का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बात करें दोस्तों इसके सस्पेंशन की तो सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेगा।
और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलने वाला है। बात करें दोस्तों इसके प्राइस की तो इसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो है वन लाख फिफ्टीन थाउज़ेंड और इसकी जो लॉन्च एक्सपेक्ट की जा रही है तो पूरी उम्मीद की जा रही है आपको दो से तीन महीने में Yamaha F Z X Indian market में देखने को मिलने वाली है। तो ये तो थी Yamaha F Z X one fifty. Number three पर आती है Bajaj Pulsar R S one twenty five. दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी आर सी वन ट्वेंटी फाइव के टक्कर में कोई भी बाइक नहीं है, तो यहाँ बजाज पूरी प्लानिंग करेगा कि वो आर सी के टक्कर में आर एस को इंडियन मार्केट में उतारे 125 सीसी सेगमेंट में। जैसे कि उन्होंने एन एस वन ट्वेंटी फाइव को उतारा तो वो पूरी कोशिश करेंगे कि आर एस को भी इंडियन मार्केट में उतारा जाए। दोस्तों बात करें इस बाइक के लुक्स की तो लुक्स पूरा सेम 200 सीसी की तरह ही होने वाला है, आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिलेंगे क्योंकि 125 सीसी और 200 सीसी में काफ़ी ज़्यादा फर्क होता है। तो हो सकता है कि इसमें आपको लिक्विड कूल्ड इंजन ना मिले, इसमें आपको ऑयल कूल्ड इंजन देखने को मिल सकता है। अगर बात करें इसके इंजन की तो इसमें आपको 125 सीसी का single cylinder four stroke oil cooled engine देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको 13 पीएस की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोस्तों इसकी ब्रेकिंग की तो इसमें आपको डुअल डिस्क प्लेट देखने को मिलेंगे जो कि पेटल डिस्क ब्रेक होने वाला है और इसमें आपको standard single channel ABS available होगा। बाकी हो सकता है कि पीछे आपको आरएलपी सेंसर भी अवेलेबल हो जाए। दोस्तों बात करें इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की तो वो है वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और इसका लॉन्च एक्सपेक्ट किया जा रहा है एंड में, मतलब 2021 के एंड में दिसंबर तक आपको ये बाइक इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। नंबर फोर पर आती है बेनेली 302R। दोस्तों ये जो बाइक है ना ये अपने सेगमेंट की सबसे बढ़िया बाइक होने वाली है। अगर फुली फेड में कोई लुक वाली बाइक है 300 सी सेगमेंट में तो मैं कहूँगा कि बेनेली की 302R अपने सेगमेंट में काफ़ी अच्छी खड़ी उतरेगी। दोस्तों इस बार बेनेली ने इसके लुक्स में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया है। अगर बात करें दोस्तों इसके इंजन की तो इसमें आपको 300 सीसी का dual cylinder liquid cooled engine देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको 40 पीएस की पावर और 26 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। दोस्तों इसमें आपको स्टील ट्रेलिस फ्रेम की चेसी मिलेगी, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन देखने को मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन अवेलेबल होने वाला है। दोस्तों बात करें इस बाइक के एक्सपेक्टेड प्राइस की तो इसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो है थ्री लाख रुपीज़। और अगर बात करें कि ये बाइक कब तक इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी तो पूरी उम्मीद की जा रही है कि फेस्टिव सीजन तक, मतलब दिवाली के आसपास तक ये बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। नंबर फाइव पर आती है रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350। दोस्तों इस बाइक में भी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया जा रहा है क्योंकि अब इसमें आपको कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं और स्पॉटेड इमेजेस भी सामने आई हैं और उसमें ये पता चलता है कि अब इसमें आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा। हालांकि लुक्स में कोई भी चेंजेस नहीं किए जाएंगे, लेकिन हाँ यहाँ पर आपको जो एग्जॉस्ट है उसके पास कैटालिटिक कन्वर्टर को हटा दिया गया है, तो मुझे लगता है कि अब आपको थोड़ी बहुत अच्छी आवाज़ सुनाई देने वाली है। बात करें इसकी सीट की तो हो सकता है कि सीट भी अब आपको स्प्लिट में देखने को ना मिले, अब इसमें आपको यूनिबॉडी सिंगल सीट देखने को मिलेगी और जो पिलियन है उसके लिए इसमें आपको पीछे एक बैक रेस्ट भी देखने को मिलेगा। तो अगर आप लंबे सफ़र पर जाते हो तो जो पिलियन है उसके लिए काफ़ी अच्छी बात होने वाली है, उसको टेक्निकली थोड़ा बहुत सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। तो ये तो थे कुछ अपडेट जो आपको रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 में देखने को मिलने वाले हैं। अगर बात करें इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की, अगर ये फीचर में ये बाइक आती है तो इसका प्राइस क्या होने वाला है, तो इसका प्राइस रहेगा लगभग वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। ये एक्सपेक्टेड प्राइस ये थोड़ा बढ़ भी सकता है या फिर ये थोड़ा कम भी हो सकता है। और अगर बात करें ये बाइक कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो तीन से चार महीने में आपको ये बाइक इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाली, क्योंकि इसकी टेस्टिंग पूरी तरीके से हो गई है, बस इसको लॉन्च करना है। आर सी थ्री नाइन्टी, दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि आर सी थ्री नाइन्टी काफ़ी पहले ही स्पॉटेड हो गई थी इमेजेस, लेकिन अगर बात करें लुक्स की तो लुक्स मुझे लगता है कि आर सी का पूरी तरीके से बिगड़ चुका है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी जो फिलहाल की आर सी थ्री नाइन्टी थी वो भी इंडियन मार्केट से डिसकंटिन्यू हो गई है। तो यहाँ पर पूरी उम्मीद की जा रही है कि जो आर सी थ्री नाइन्टी नए लुक में आने वाली है वो आपको बहुत ही जल्द इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाली है। अगर बात करें तो कुछ चेंजेस की, तो पीछे की सीट को थोड़ा इंप्रूव कर दिया गया है, पिलियन को अब थोड़ा कंफर्ट देखने को मिलने वाला है और इसमें आपको ड्यूक 390 वाला आप टी एफ टी कंसोल देखने को मिलने वाला है, लेकिन सामने का जो लुक है वो पूरी तरीके से बिगाड़ दिया है। बाकी मुझे लगता है कंपनी थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट कर लेगी, लेकिन मुझे सामने का लुक बिल्कुल पसंद नहीं आया है। बाकी आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि आपको आर सी थ्री नाइन्टी का नया वाला लुक कैसा लगा है। बात करें चेंज की, तो इंजन में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलने वाला है आपको और ना ही आपको सस्पेंशन मिलेगा, लेकिन यहाँ पर चैसी पूरी तरीके से चेंज हो चुकी है और ओवरऑल कहूँ तो बाइक का पूरा डिज़ाइन ही चेंज हो गया है। बात करें सस्पेंशन की, तो सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे 43 mm वाले और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस बाइक के एक्सपेक्टेड प्राइस की, तो वो रहने वाला है टू लैख सेवेंटी थाउजेंड इसका एक्सपेक्टेड प्राइस है। और अगर बात करें ये बाइक कब तक इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी, तो ये बाइक आपको सितंबर तक इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Honda C B R one fifty R. दोस्तों अगर 150 सीसी सेगमेंट में कोई फुली फेड बाइक है जो R one five V three को टक्कर दे सकती है तो वो है C B R one fifty R. In terms of looks और इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस ये बाइक आराम से R one five V three को टक्कर दे देगी। दोस्तों अगर लुक्स की बात करूँ तो मुझे specially C B R one fifty R का लुक काफ़ी ज़्यादा पसंद है और मैं काफ़ी टाइम से इस बाइक का वेट कर रहा हूँ, क्योंकि ये देखने में बहुत ही ज़बरदस्त है और इसमें आपको फीचर्स भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रंट में आपको डुअल एलईडी हेडलाइट्स देखने को मिलती है और ऊपर आपको एलईडी डीआरएल्स अवेलेबल होते हैं। पीछे आपको एलईडी टेललाइट मिलेगी और इंडिकेटर्स भी इसमें आपको एलईडी में अवेलेबल होने वाले हैं, क्योंकि होंडा क्वालिटी के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। दोस्तों बात करें इस बाइक के इंजन की, तो इसमें आपको 149 सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको 17.1 bhp का पावर और 14.4 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा और इसमें आपको जो गियर ट्रांसमिशन मिलेगा वो आपको सिक्स स्पीड का देखने को मिलने वाला है। दोस्तों बात करें इस बाइक की ब्रेकिंग की, तो उसमें आपको डुअल डिस्क प्लेट देखने को मिलेंगी जो कि पेटल डिस्क ब्रेक होने वाली है और इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस आपको अवेलेबल होगा। दोस्तों बात करें टायर्स की, तो इसमें आपको पिरेली के टायर देखने को मिलने वाले हैं और अगर बात करें इसके चैसी की, तो इसमें आपको डायमंड फ्रेम चैसी देखने को मिलेगी। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलने वाला है। दोस्तों बात करें इस बाइक के एक्सपेक्टेड प्राइस की तो वो है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये इसका एक्सपेक्टेड प्राइस है। हालांकि ये थोड़ा बढ़ भी सकता है क्योंकि इसमें आपको फीचर्स काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलने वाले हैं। अगर बात करें दोस्तों इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल की तो इसमें आपको मल्टी कलर वाला टी एफ टी कंसोल देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको ढेर सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। हालांकि के टी एम जितने फीचर नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको बढ़िया अच्छे खासे फीचर इस बाइक में देखने को मिलने वाले हैं। तो मुझे लगता है कि होंडा को इस बाइक को जल्द से जल्द इंडियन मार्केट में लॉन्च करना चाहिए। बाकी आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि अगर C B R one fifty R Indian market में लॉन्च होती है तो क्या आप इस बाइक को लेना पसंद करोगे कि नहीं। और अगर बात करें इस बाइक के लॉन्च डेट की तो ये बाइक आपको दिसंबर एंड में इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। तो ये थी वो सात बाइकें जो इस साल लॉन्च होने वाली है। बाकी आप कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताना कि इन सातों में से आपको कौन सी बाइक ज़्यादा पसंद है और आप किस बाइक का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको सबसे पहले शेयर मारो, लाइक करो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.